Hello friends, good morning. मैं रेनू welcome करती हूँ आप सबका अपने चैनल पर। और अभी देखिए मैं यहाँ पर फूल तोड़ रही हूँ और इस बार मेरा फूल ज़्यादा नहीं खिला है, बस समझिए पूजा करने पर निकल जा रहा है फूल, नहीं तो इतना ज़्यादा खिलता था फूल, बहुत ज़्यादा पेड़ पूरा हो जाता था। ये छोटा उड़हुल वाला फूल इतना सारा तोड़ लिए हैं। चलते हैं आगे देखते हैं। इधर देखिए गेंदा का फूल दो चार है खिला हुआ, सम्मी का पत्ती और फूल मैं ले ले रही हूँ पूजा के लिए। और एक देखिए बड़ा वाला उड़हुल भी खिला है। तो छत पर तो देख रहे हैं फूल की बहुत कमी है, पता नहीं क्यों नहीं फूल ज़्यादा मेरा खिला है। तो फूल लेकर के और चलते हैं नीचे। और आज नवरात्रि का तीसरा दिन है और यहाँ पर आ जाते हैं पूजा के लिए। सबसे पहले आप सब माता रानी का दर्शन कीजिए, उसके बाद ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और यहाँ पर देखिए मैं सारा क्लीन कर ली हूँ, जितना भी कल का था फूल पत्ते जो चढ़ाए थे पूजा के लिए वो सब कुछ हटा करके और मैं यहाँ पर क्लीन कर दी। और ये पूजा के लिए मैं फल सेब है उसे धो ले रहे हैं पहले, और धो करके केला सेब ये सब मैं रख दे रही हूँ। और पूजा की थाली जो है उस सब पेपर में ही था मेरा, जो कागज़ में जैसे मैं मार्केट से दुकान से ख़रीद करके लेकर के आए थे वैसे ही रख दी थी। और घर में मेरे पास छोटी छोटी कटोरी है, फिर भी मुझे याद नहीं था, जल्दबाजी में सब कुछ हुआ। तो मैं आज सोच रही हूँ कि उसे ठीक कर दूँ कटोरी में रख के। और ये देखिए मेरा आज ये लुक, चूड़ी शंखा और रेड कलर की साड़ी आज मैं पहनी हूँ, पीला वाला साड़ी आज नहीं। तो सारा चीज़ मैं सोच रही हूँ कि जितना भी रोड़ी अबीर गुलाल जो होता है वो पेपर में है, तो उसको हटा करके और छोटा छोटा कटोरी है मेरे पास तो उसे मैं कर दे रहे हैं। ये सब तो फर्स्ट दिन ही करना चाहिए, लेकिन याद ही नहीं था कि कटोरी भी है और जल्दबाजी में सब हो जाता है। तो उसे अभी तो 9 दिन 6 दिन अभी और है पूजा, लंबा समय तक पूजा है, तो इसके चलते मैं सोची कि कर दूँ, एक दिन का तो पूजा है नहीं। सारा कुछ मैं कटोरी में रख दी। ऐसे पूजा के समय चढ़ाने में मिलता भी नहीं है कि किधर पूरा भरा भरा थाली लगा था। देखिए थाली कितना अच्छा लगने लगा, अब मैं सजा दी इस तरह से।
और अभी सारा चीज़ मैं यहाँ पर रेडी करके रख रही हूँ। अभी पंडित जी नहीं आए हैं और पूजा के पहले ये सब कुछ करके रखना चाहिए, क्योंकि पंडित जी आते हैं तो बस हड़बड़ हड़बड़ में पूजा कराने लगते हैं, उनको कई जगह पूजा कराना होता है। तो मैं दीपक में बत्ती घी ये सब भी लगा करके रेडी करके रख रही हूँ, क्योंकि आएंगे बस पूजा स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर पंडित जी आ गए हैं और पूजा स्टार्ट हो चुका है। और अभी नवरात्रि है तो नवरात्रि के ब्लॉग में तो पूजा पाठ है पर डे दिखाएंगे ही, क्योंकि ये तो सबसे मस्ट है नवरात्रि का ब्लॉग में, क्योंकि नवरात्रि का पूजा है मेरे घर में हो रहा है, तो मैं तो ये ब्लॉग में पर दिन पूजा दिखाऊंगी ही आप सब। तो आप सब पूजा देखिए और माता रानी का आशीर्वाद लीजिए। तो यहाँ पर पूजा कर लिए हैं और अब कथा सुनेंगे जो पाठ होता है। पूजा में टाइम लगता है, करीब 1-1.5 घंटा तो लग ही जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं। हमारे यहाँ से भी आखिरी में पूजा हो रहा है 12 बजे, और मैं सारा काम करके इसके बाद पूजा पर बैठती हूँ, तो मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा खाना बनाने में मुझे लेट हो जाता है, जो अपना फलाहार बनाते हैं वो। तो यहाँ पर पूजा हो चुका मेरा और
भवानी सहितं नमामि। जय अम्बे गौरी मैया जय श्यामा।
आरती हो चुका, और माता रानी सबको आशीर्वाद दे, सबके घर में सुख शांति बनी रहे।
Hello friends, good afternoon, welcome है आप सबका मेरे चैनल पर। नवरात्रि आज माता रानी के तीसरे रूप का पूजा हुआ घर में। और देखिए पूजा करके और मैं अभी उठी हूँ। और आज मेरा ये लुक देखिए, ओ ये जो साड़ी मैं मंगाई थी आज मैं उसे ही पहनी हूँ, लाल साड़ी। कैसा लग रहा है? साथ में लाल चूड़ी और लाल शंखा, माता रानी को बहुत पसंद है लाल चुनरी, लाल चूड़ी, सब कुछ। तो आज यही ड्रेस पहन करके और मैं पूजा की। और अभी चलते हैं, ड्रेस को उतार लेते हैं पहले, इसके बाद प्रसाद खा के और पानी पियेंगे।
तब फिर आप सबसे मिलेंगे। कैसी लग रही है? और मैं शंखा पहनी हूँ, नया शंखा मम्मी दी थी, <laughs> शंखा रखा हुआ था वो पहनी हूँ। फ्रेंड्स आ गई मैं ड्रेस चेंज करके, और ये देखिए मखाना और बादाम भून करके रखे, नीचे रख। चाकू लाओ, चाकू, चाकू से काट लेते हैं। लाओ चाकू लाओ, केला तो ऐसे ही ले लेंगे लेकिन चाकू लाओ। और इसको काट दो, काट के दो। तुम भी प्रसाद ले लो, पापा को भी दे दो। और ये रहा प्रसाद, आप सब भी आइए माता रानी का प्रसाद खाने। ये देखिए केला, सेब और साथ में मखाना प्रसाद है। आइए आप सब माता रानी का प्रसाद खाने। और अभी खा करके इसके बाद पूजा से उठे हैं तो थोड़ा सा वीकनेस लग रहा है, खाने के बाद एनर्जी मिलेगा। इसके बाद घर में बनाएंगे फलहार अपने लिए। जाइएगा नहीं आप सब, आप सबको भी खिलाएंगे।
फ्रेंड्स ये देखिए सिंघाड़े का आटा है और आज मैं बनाने जा रही हूँ सिंघाड़ा का हलवा। आज पूरी नहीं बनाएंगे, कल पूड़ी और सब्जी आलू का बनाकर खाई थी मैं। और आज देखिए दूध है, गर्म हो चुका है और बस चढ़ा करके हलवा बना रहे हैं, सिंघाड़े का आटा का हलवा। किन किन को पसंद है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। छवि की सहेली आई है, उसी का आवाज़ आ रहा है, पूरा मस्ती में गप कर रही है। चुपके चुपके बोल रहे हैं आप सबको, नहीं तो जानेगी तो कहेगी कि क्यों बता दिए।
यहाँ पर घी डाल दिए हैं सिंघाड़े का आटा का हलवा बनाने के लिए। और ये देखिए सिंघाड़ा का आटा तो पीस करके घर में ही मैं बना रही हूँ। इसे भून लेंगे, भूनने में तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। हाँ, घी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, जल्दी से भून जाता है। और इसमें दूध और साथ में चीनी डालेंगे। और चीनी ऐसा है ना कि उसमें चींटी घुस गया है और निकालने के बाद भी लगता है कि एक आध दो चींटी है, तो इसे मैं घोल ली पानी में। ऐसे फ्रेश चीनी रहने के बाद ऐसे ही डालना चाहिए क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा नहीं पड़ता है। और देखिए दूध भी डालेंगे, उसके बाद चीनी घोल करके तो थोड़ा सा गीला तो हो जाएगा, सूखने में पानी टाइम लगेगा।
और बिना दूध का ये अच्छा नहीं लगता है, इसलिए इसमें तो दूध ज़रूर डालना चाहिए। घोल करके और इसे छान करके मैं डाल रही हूँ। चिट्टी उट्टी होगा एक आध भी तो वो निकल जाएगा। देखिए पानी थोड़ा ज़्यादा हो गया, टाइम लगा सूखने में। और अब इसे थाली में जमा देंगे। इसके बाद मुझे अभी शाम के समय में आरती करना है। आरती करने के बाद मैं प्रसाद फलहार जो है वो खाऊंगी। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye, tata, see you, take care.